स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा छः का गणित का गृह कार्य, जो कि प्रारंभिक आंकड़ों को समझने से लिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। एक रेखा पर बिंदु ए बी सी इस प्रकार स्थित है कि ए बी पाँच है, बी सी तीन है और ए सी कितना है आठ। तो इनमें से कौन सा बिंदु अन्य दोनों बिंदुओं के बीच में स्थित है? तो हम देख सकते हैं जो बी है इन दोनों ए सी के बीच में स्थित है, तो बिंदु बी जो है वह ए सी के बीच में स्थित है। पूरा आठ हो गया, ये कितना है पाँच और ये तीन। अगला देखिए, संपूर्ण कोण किसे कहते हैं? चार समकोण के बराबर या 360 को संपूर्ण कोण कहते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, घड़ी के एक घंटे वाली सुई जब तीन से नौ तक पहुंचती है तब वह एक घूर्णन के कितने भिन्न घूम जाती है? तो एक घूर्णन के आधा घूम जाती है। अगला है, घड़ी के घंटे वाली सुई कहाँ रुकेगी जब वह छः से प्रारंभ होकर के एक समकोण घूम जाए? तो नौ पर रुकेगी, तो समकोण बन जाएगा नब्बे डिग्री का कोण। अगला है, निम्न में के माप लिखिए। एक समकोण किसके बराबर होता है? नब्बे डिग्री के बराबर। और एक ऋजु कोण किसके बराबर होता है? 180 डिग्री के बराबर होता है। तो बच्चों ये था हमारा आज का गृह कार्य कक्षा छः गणित का। जुड़ रही चैनल से धन्यवाद।